नमस्कार मैं प्रेक्षा और आप देख रहे हैं दा खबरदार न्यूस नेताओं को 30,000 लोगों का फर्मान पहले पुल फिर मतदान इस बार बिहार विधानसबा चुनाओं में चच्री पुल बड़ा मुद्दा बन सकता है क्योंकि पिछले कई दश्कों से बिहार के नेता अपने इलाकों में जाते हैं वादे करते हैं लेकिन पूरा नहीं करते इस बार बास की खपच्चियों से बने चच्री पुल बड़ी दिक्कत कर सकते हैं निर्माण की लंबित मांग की अंदे की राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों पर भाड़ी पर सकती है और आई और कट्रा के लोगों के मताबिक इस बार यहां की जनता आने वाले चुनाओं में नेताओं को सबक सिखाएगी जब तक पुल का निर्माण नहीं होगा तब तक वोट नहीं दिया जाएगा मुझफर पुर के पाँच गावों के लोग वोट का वहिशकार करेंगे इन गावों में करीब 30,000 लोग रहते हैं चचरी पुल के बगेर मुझफर पुर के औराई और कट्रा के लोगों का जीवन ही नहीं चल सकता साल के 7-8 महिने यहां के लोगों का आवा गमन चचरी पुल से ही होता है और आई विधान सवा छेत्र के सुंदर खौली गाउं में आज पुल का निर्माण नहीं हो सका लोग चंदा एकटा कर वहां से बने चचरी पुल के सहारे आवा गमन कर रहे हैं स्थानिय लोगों का कहना है कि इस बार भी चुनाओं में चचरी का मुद्दा रहेगा हर बार पुल का जहासा देकर वोट करवा दिया जाता है लेकिन चुनाओं के बाद इस गाउं की तरफ कोई जहाकने भी नहीं आता चचरी पुल पार कर रही बुजुर्ग महिला चंद्रकला देवी ने बताया कि हर साल लेता पुल बनवाने की बात कहकर वोट लेकर चले जाते हैं उसके बाद इस गाउं को भूल जाते हैं लेकिन इस बार पाँच गाउं की जनता आने वाले चुनाओं में नेताओं को सबक सिखाएगी ग्रामीर कहते हैं कि जब तक पुल का निर्मान नहीं होगा तब तक वोट नहीं किया जाएगा वही दूसरी महिला शांती चौधरी ने बताया कि यहां आजादी से लेकर आज तक लोग चच्री पुल पर आवागमन करते हैं बहुत सारे इनेता आए गए और पुल वनबाने की बात कही लेकिन आज तक यहां पुल का निर्मान नहीं हो सका पुल से गिरने और दुरघटना होने की संभावना वनी रहती है और आई विधान सबाचेति के प्रखंडो और आई वहां कट्रा की 42 पंचायतों को मिलाकर बना है इसमें और आई की 26 एवं कट्रा की 16 पंचायते शामिल है देखते रहिए दा खबरदार नियूस